हेलो दोस्तों तो क्या हाल चाल आप सभी के? हेलो दोस्तों तो क्या हाल चाल आप सभी के और स्वागत है आपका एक और नई वीडियो के। तो दोस्तों आज हम सी एस एस चेंज करना बताएँगे इस वीडियो में। काफ़ी दिनों के बाद हम ये वीडियो बना रहे हैं क्योंकि बीच में क्रैक्स वालों ने चेंज कर दिया था तो किसी का भी अपडेट नहीं हो पा रहा था। तो आखिरकार हमने अब अपडेट कर लिया है और आप देख सकते हो ये मेरा डिस्प्ले पे नज़र आ रहा है और सेम वैसा ही आपको हमारे इस पर भी नज़र आ रहा है। तो हमने कैसे चेंज किया है वो सारी डिटेल्स इस वीडियो के माध्यम से बताएँगे आपको और आपको वो बताएँगे कि किस तरह से इसको चेंज करना है और किस तरह से OBS में सेट करना है। तो वो सारी डिटेल्स आज इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे और आप आसानी से चेंज कर सकते हो। तो दोस्तों सबसे पहले हम अपना फायरफॉक्स ब्राउज़र खोल लेंगे, उसमें जाएँगे क्रैक्स पे। क्रैक्स पे हमने ओपन कर लिया है और यहाँ पे देखते हैं कोई अगर मैच चल रहा है तो यहाँ पे M W versus K U W के बीच ये मुकाबला चल रहा है। टॉस डिले है लेकिन ऊपर का हम सिर्फ चेंज करेंगे अभी, तो हम फिलहाल इसी को खोल लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले बैकग्राउंड, तो यहाँ पे मैंने ले लिया है बैकग्राउंड और यहाँ पे मैं बैकग्राउंड डाल दूँगा। बैकग्राउंड मैंने डाल दिया है, ये हमारा बैकग्राउंड यहाँ पे चेंज हो गया है और मैं यहाँ पे इसे कॉपी कर लूँगा और कॉपी करके यहाँ पे नोटपैड खेल नोटपैड ओपन करूँगा और नोट इंटर मार दूँगा। और अब दूसरा हम चेंज कर लेते हैं यहाँ पे और अब इसको हम दोबारा इसको चेंज कर लेते हैं, इसका बॉक्स यहाँ पे बैकग्राउंड कलर, तो यहाँ पे हम दे देते हैं ब्लू, तो मैंने ये ब्लू दे दिया है। बैकग्राउंड कलर ये थोड़ा सा यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक हुई है, तो यहाँ पे हम पे बैकग्राउंड बैकग्राउंड कलर ये वाला लेना है, तो हमारा यहाँ पे चेंज हो गया, ये ब्लू हमने ले लिया है। फॉन्ट साइज़ आप चाहो तो रख सकते हो और यहाँ पे कुछ चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है, तो हमने इसको भी कॉपी कर लिया है क्योंकि हमारा ब्लू एकदम से सही दिख रहा है। और यहाँ पे मैंने इसको भी पेस्ट कर दिया, मार दिया है। और अब आगे हम ले लेते हैं फॉन्ट साइज़, तो इसका भी हम फॉन्ट साइज़ चेंज कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम इसको भी ब्लू रख देते हैं, तो थोड़ा सा डार्क ब्लू रखते हैं तो आसानी से दिख जाएगा। फॉन्ट साइज़ थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं और इसको 600 की जगह पे फॉन्ट विड्थ 900 कर लेते हैं, तो बोल्ड टाइप का दिखेगा। तो ये हमारा बोल्ड टाइप का हो गया है। मैं इसे भी कॉपी कर लूँगा।
और ये मैंने कॉपी कर लिया और इसे डाल लिया दूसरा, और बाकी इसको भी चेंज कर लेते हैं। काफ़ी आसान है करना। और यहाँ पे भी हम इसको डार्क ब्लू दे देते हैं, तो ब्लू हमने दे दिया है। इसका फ़ॉन्ट साइज़ आप 500 की जगह पे 900 कर लेना, फ़ॉन्ट विड्थ तो थोड़ा सा हो जाएगा। अगर फ़ॉन्ट साइज़ चेंज बढ़ाना है तो आप बढ़ा सकते हो। यहाँ से 32 मैंने दे दिया है और इसको मैंने कॉपी कर लेता हूँ। दोस्तों कॉपी किया हमने यहाँ पे और फिर नोटपैड में डाल दिया है। नोटपैड में डालते ही और यहाँ पे ये चेंज हो गया। थोड़ा सा इसको भी बढ़ा लेते हैं, तो इसको भी हम बढ़ा लेते हैं। तो इसका हम साइज़ थोड़ा सा बढ़ा करके रख देते हैं और इसको भी 900 कर देते हैं। और यहाँ पे कलर डाल देते हैं, कलर कोडिंग। तो कलर यहाँ पे हम ब्लू ब्लू भी डाल देते हैं। तो ब्लू हो गया है। तो देख सकते हो आप यहाँ पे अगर इसको वाइट करना चाहें तो वाइट भी हो सकता है। तो वाइट हमें दिख नहीं रहा है तो और यहाँ पे कोई चेंज करके देख लेते हैं। ये भी नहीं हमें दिख रहा है तो और कोई यहाँ पे दिखेगा नहीं। रेड आप कर सकते हो, रेड यहाँ पे सही से दिख सकता है, तो रेड भी आप कर सकते हो अगर रेड आप करना चाहो तो। रेड करना है तो थोड़ा सा यहाँ पे फॉन्ट साइज़ और बड़ा करना पड़ेगा, थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं। तो ये हमने बड़ा कर दिया है और यहाँ पे इसको हम ले लेते हैं और इसको इसको ब्लू ही रहने देते हैं दोस्तों, क्योंकि थोड़ा सा फॉन्ट साइज़ वो अलग हो रहा है, तो इसलिए यहाँ पे ब्लू ही हम रखते हैं इसको। और इसको भी हम कॉपी कर लेते हैं दोस्तों। तो इसको भी नोटपैड में हम पेस्ट कर देते हैं। तो हमने पेस्ट कर दिया और इसको हम सेव कर देंगे, सेव एज करेंगे और यहाँ पे हमने सेव एज कर दिया है इसको। ठीक है, तो हमने इसको सेव कर दिया है और हमारा कुछ इस तरह से OBS में आ, होने वाला है। तो ये हमारा पहले वाला है और इसके इसके बाद हम एक नया इमेज ब्राउज़र ले लेते हैं। हमने यहाँ पे एक नया ब्राउज़र ले लिया है और यहाँ पे मैं इसको लिंक को इसके कॉपी करता हूँ और यहाँ पे डाल देता हूँ। इसका साइज़ बढ़ा देते हैं थोड़ा सा, तो फुल पे आ जाएगा थोड़ा सा। कोई भी साइज़ आप रख सकते हो।
तो दोस्तों ये अभी मैंने यहाँ पे कर दिया है, अभी कलर नहीं आ रहा है और कलर लाने के लिए हमें क्या करना है, तो हमने जो नोटपैड में जो हमने सी एस एस सेव की थी उसको हम कॉपी करेंगे और यहाँ पे मैं उस, उसको कॉपी कर लूँगा। यहाँ पे न्यू के नाम से सेव की थी, इसको कंट्रोल आल कॉपी और यहाँ पे मैं पेस्ट कर दूँगा। दोस्तों जैसे ही मैं पेस्ट करूँगा तो यहाँ पे हमारा बैक कलर चेंज हो जाएगा। तो देख सकते हो दोस्तों एक मिनट के अंदर यहाँ पे बैकग्राउंड कलर चेंज हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो आप एक मिनट के अंदर यहाँ पे मैंने ये अपना सी एस एस चेंज कर लिया है। जो मैंने जैसे चेंज किया था वो सारा हमारे नोटपैड में सेव किया और उसके बाद यहाँ पे आपको डिस्प्ले पर नज़र आ रहा है। तो डिस्प्ले पे आप देख सकते हो कलर किस तरह से चेंज करता है। फिलहाल नीचे वेटिंग आ नहीं रही है तो उसके लिए हम दूसरा वीडियो लेकर के आएंगे। तो दूसरे वीडियो में आपको बताएंगे कि किस तरह से नीचे प्लेयर्स का वो चेंज करते हैं कलर। फिलहाल मैंने आपको स्कोर कार्ड का कलर चेंज करके दिखा दिया है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो और आपके लिए लाता रहूँगा जानकारी के लिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपको नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए thank you और बने रहिए हमारे साथ इसी तरह से और अपना प्यार दिखाते रहिए। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लिए दोस्तों। चलिए मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.